सुशान सिंग राजपुक की मौत ने हम सब को जिन जोड़ के रख दिया है मगर कुछ लोग जो इस चीज में माहिर है कि कैसे पैलर नेरिटिव चलाना है वो इस तरह से चला रहे हैं कि हाँ जिनका दिमाग कमजोर होता है वो यह डिप्रेशन में आते हैं सुइसाइड करते ह जो बंदेने स्टैंफोर्ड की स्कॉलर्शी वो रैंक होल्डर है इस एंट्रेंस और एंजिनेरी उसका दिमाग कमजोर कैसे हो सकता है अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट वो क्लियरली कह रहे है कि लोगों को बैक कर रहे है कि प्लीज मेरी फिल में देखो मेर कोई गौड़ फादर नहीं है मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से अपने इंट्रव्यू में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं ये इंडस्ट्री अपनाती है I feel like a leftover तो क्या इसमें इस हाथसे की कोई बुनियाद नहीं है किस तरह से अगर किसी और स्टार कीड ने इस तरह से छे साथ के साल के स्पैन में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई अग्नॉलिजमेंट कोई अवर्ड नहीं मिला या केदार नाथ या दोनी या चिछोरे जैसे फिल्म गली बॉय जैसे एक वाहियत फिल्म को सारे अवर्ड मिलते चिछोर अवर्ड फिल्मों को यह फ्लॉप बोशित करते हैं मुझे छे केसिस क्यों डाले गए क्यों मुझे जेल में डाले की कोशिश की गई और मुझे जो चम्चे जर्नलिस्ट है वह शुषान जैसे लोगों पे जो ब्लाइंड आइटम्स लिखते हैं कि वह साइकॉर्टिक है न उनकी बात मान गया उन्हों ने कहा तुम वर्थलेस हो वो मान गया उसने he didn't remember what his mother told him उन्होंने कहा कि तुम्हारा कुछ नी होगा वो मान गया वो चाहते ही यह है कि वो इतिहास लिखे और यह लिखे कि शुषान्त कमजोर दिमाग का था वो यह नहीं बताएंगे कि कैसा च क्या है तो हमें यह डिसाइब करना है कि हुव राइट थे हिस्ट्री वी विल डिसाइब आट